आज हमारा देश भारत एक ऐसे प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करता है जिसे बड़े स्केल पर USA, UAE, Italy, Australia, Belgium और कई देश इंपोर्ट करते हैं। और ये तो बात हो गई कुछ गिने चुने देशों की। भारत में मैन्युफैक्चर होने वाले इस प्रोडक्ट की डिमांड आज दुनिया के 160 से भी ज्यादा देशों में बढ़ चुकी है। तो इसी प्रोडक्ट से जुड़ी हुई एक बहुत बड़ी खुशखबरी सामने निकल के आई है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और लास्ट में पूछे गए सवाल का जवाब जरूर दीजिएगा। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं भारत में मैन्युफैक्चर होने वाले स्टील pipes के बारे में। आज ग्लोबल डेटा उठा करके देखा जाए तो दुनिया के ऑलमोस्ट 160 से भी ज़्यादा ऐसे देश हैं जहां पर इनकी डिमांड लगातार बढ़ते चली जा रही है। भारत एक साल के अंदर सिर्फ 303 मिलियन यूएस डॉलर का ही स्टील पाइप एक्सपोर्ट कर पा रहा है, जिसपे मेजॉरिटी यूएसए, यूएई, इटली और ऑस्ट्रेलिया को किया जाता है। लेकिन हमारा देश चाहे तो 50 से भी ज़्यादा देशों को स्टील पाइप मैन्युफैक्चर करके एक्सपोर्ट कर सकता है, क्योंकि 2018 में 700 मिलियन यूएस डॉलर, 2019 में 600 मिलियन यूएस डॉलर और 2020 में सिर्फ 303 मिलियन यूएस डॉलर के ही pipes को मैन्युफैक्चर किया गया। उस टाइम में कोविड काफी तेजी से बढ़ना शुरू हो चुका था, जिसकी वजह से भारत के अंदर स्टील इंडस्ट्री से लेकर के कई इंडस्ट्रीज पर फर्क पड़ा। लेकिन अब भारत ने इसी प्रोसेस को रीस्टार्ट कर दिया है। बड़ी खबर आ रही है Uttar Pradesh की तरफ से, जहां पर भारत की कंपनी Hi-Tech Pipes अब Uttar Pradesh के अंदर लगभग 510 करोड़ रुपए का निवेश करके अपनी एक नई यूनिट की स्थापना कर रहे हैं, जहां पर बड़े स्केल पर इन्हीं pipes को मैन्युफैक्चर किया जाएगा। हाल ही में आई the print की रिपोर्ट के मुताबिक Uttar Pradesh सरकार के साथ में Hi-Tech Pipes ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को साइन कर लिया है, जिससे ये क्लियर हो चुका है कि हाईटेक अपने steel tubes और pipes को Uttar Pradesh में एक mega manufacturing यूनिट के साथ मैन्युफैक्चर करने के प्रोसेस को शुरू करेगा। इसके अलावा मनी कंट्रोल की रिपोर्ट के मुताबिक Uttar Pradesh में लगभग 17 लाख करोड़ रुपए तक के ग्लोबल investment आने वाली है और यहाँ पर ग्लोबल समिट होने वाला है 10 फरवरी से लेकर के 12 फरवरी के बीच में, और इस कार्यक्रम को लखनऊ में किया जाएगा। बात करें हम स्टील pipes के बारे में, तो जो भी MoU साइन किया गया है उसे कई फेजेस में डील किया जाएगा, यानी कि 510 करोड़ रुपए एक साल के अंदर नहीं बल्कि 3 सालों में कंपनी निवेश करेगी और अपनी इस यूनिट को धीरे-धीरे बढ़ाना शुरू करेगी और इसके चलते भारत में कम हुई स्टील पाइप के मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाया जाएगा। फिलहाल देश में एक और ऐसी कंपनी है जो काफी बड़े स्केल पर स्टील के प्रोडक्शन को करती है, इन pipes को भी बनाने का काम करती है, जिनके मैन्युफैक्चर हुए पाइप भी इंटरनेशनल मार्केट में एक्सपोर्ट किए जाते हैं और उस कंपनी के मालिक को भारत में बहुत ज्यादा पसंद किया जाता है। उनका नाम टी से शुरू होता है। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि हम किनकी बात कर रहे हैं। भारत के ऐसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।